Hello traders, welcome to Trendline Stocks once again today. देखिए, भारती एयरटेल ने कर दिया है कमाल। Q2 के अंदर शानदार रिजल्ट्स पेश करे हैं और जिसकी उम्मीद जताई जा रही थी कि वोडाफोन आइडिया का फॉल किस कंपनी के लिए सबसे ज्यादा बेनिफिशियल होगा, तो यहां पर इनके रिजल्ट से ये आज प्रूव हो गया है कि सबसे बड़ा बेनिफिशियरी टेलीकॉम सेक्टर में भारती एयरटेल रहा है वोडाफोन आइडिया के फॉल से। अब देखिए, पिछली वीडियो की बात करूंगा, पिछली वीडियो में हमने यहां पर टेक्निकली एक चीज डिस्कस करी थी कि एयरटेल में जो अप ट्रेंड आया था काफी लंबे टाइम से, उसके अंदर एक राउंडिंग टॉप पैटर्न की फॉर्मेशन हुई है और अगर ये नेक लाइन को ब्रेक कर देता है तो इसके अंदर भारी गिरावट आ सकती है, ऐसा हमने कहा था। और यहां पर इसने अपनी पहली नेकलाइन को ब्रेक भी करा, यहां पर 416 रुपए के नीचे ये गया और इसने 400 रुपए तक के लेवल्स इसने दिखाए हैं। हालांकि उसके फर्दर नीचे ये नहीं गया है। 400 रुपए के बाद इसने अच्छा खासा बाउंस लेकर और काफी अच्छे लेवल्स इसने हासिल करे हैं वहां के लो से। और देखिए, आज की क्लोजिंग मैं बता रहा हूं 27 अक्टूबर 2020 की, तो 433 रुपए पर इसकी हुई है आज क्लोजिंग। लगातार तीन दिनों से बियरिश कैंडल ही यहां पर फॉर्म हो रही है, लेकिन आज 4 बजे जब इसके रिजल्ट्स आए हैं मार्केट क्लोज होने के बाद में, तो यहां पर देखिए दो चीजें बनती हैं अब रिजल्ट्स के ऊपर। सबसे पहले वही डिस्कस करेंगे, उसके बाद चार्ट्स के ऊपर लेवल जानने की कोशिश करेंगे कि कल के दिन यानी कि नेक्स्ट ट्रेडिंग सेशन के अंदर क्या कुछ मूव रह सकता है इस भारती एयरटेल के स्टॉक का। तो सबसे पहले देखिए यहां पर आपको स्टैंड अलोन रिजल्ट्स दिखा रहा हूं इसके, जो बहुत इंपॉर्टेंट है जानना, क्योंकि रेवेन्यूज में इनके जो ऑपरेशन से रेवेन्यू कलेक्ट होता है उसके अंदर अब तक की सबसे बड़ी यहां पर तेजी इन्होंने इस क्वार्टर के अंदर दिखाई है। सारे के सारे जो फिगर्स हैं मिलियंस में दिए गए हैं, मैं आपको यहां पर कन्वर्ट करके दिखा रहा हूं करोड़ में। तो देखिए 16,011 करोड़ का यहां पर रेवेन्यू फ्रॉम ऑपरेशंस आया है और अगर इसमें अदर इनकम भी मिला लेते हैं तो टोटल रेवेन्यू जो कंपनी ने इस बार हासिल किया है वो है 16,398 करोड़ का, या ऑलमोस्ट कह सकते हैं 16,400 करोड़ का, जो पिछले क्वार्टर में 15,660 करोड़ ही था। तो काफी अच्छी यहां पर तेजी देखने को मिली है। उसके बाद देखिए इसके कॉरस्पॉन्डिंग सीधे मैं आपको प्रॉफिट एंड लॉस की स्थिति दिखाऊंगा, जहां पर आपको सारी चीजें क्लियर हो जाएंगी, क्योंकि कंपनी का प्रॉफिट कुछ नहीं हुआ है, अभी भी कंपनी लॉस में ही चल रही है। लेकिन आप यहां देखेंगे 846 करोड़ का ही लॉस है कंपनी को, जो जस्ट पिछले क्वार्टर की बात करूं मैं Q1 की, तो 16,461 करोड़ का लॉस था। आप सोचिए कितना भयंकर यहां पर प्रोग्रेस दिखाई है स्टॉक के अंदर, होश उड़ा दिए इसने मार्केट के एक्सपेक्टेशन से कहीं ज्यादा अच्छा इसने परफॉर्म करके दिखाया है। 16,461 यानी कि लगभग 16,500 करोड़ के लॉस से इसने जो रिकवरी दिखाई है और लॉस पहुंचा है मात्र 846 करोड़ रुपए का। यहां पर ये इंपॉर्टेंट देखने वाली बात है कि भारती एयरटेल ने वाकई में अपना ARPU यानी कि एवरेज रेवेन्यू पर यूजर भी इंक्रीज किया है। एबिटा के अंदर भी काफी अच्छे यहां पर पॉजिटिव देखने को मिली है और रेवेन्यू के अंदर जो इन्होंने शानदार तरीके से परफॉर्म करके दिखाया है, वाई ऑन वाई बेसिस पर 22% की तेजी यहां पर आपको देखने को मिलेगी, जिसकी वजह से देखिए इतने अच्छे रिजल्ट्स इन्होंने पेश किए हैं। अब मैं आपको दिखाता हूं, देखिए इनकी एक छोटी सी यहां पर ब्रीफ प्रोफाइल जो इन्होंने बेसिकली Q2 FY21 की हाईलाइट्स बनाई है कि Bharti Airtel post its highest ever consolidated quarterly revenues. अब तक का देखिए कंसोलिडेटेड हाईएस्ट क्वार्टरली रेवेन्यूज इन्होंने हासिल किया है। India business delivers strong growth across revenue, margins and customers. Revenue के अंदर, मार्जिन्स के अंदर और कस्टमर के अंदर भी देखिए इजाफा देखने को मिला है। अब इससे अच्छी बात टेलीकॉम सेक्टर के लिए क्या हो सकती है, जब पिछले एक साल में भारती एयरटेल या फिर मैं कह दूं टेलीकॉम की जो मेजर कंपनीज थी उनके लिए किसी के लिए भी अच्छी खबर नहीं आ रही थी, और अब एक साल बाद ठीक भारती एयरटेल के लिए बहुत बड़ी खबर आती हुई यहां पर दिखाई दे रही है, जिसका सीधा सीधा इंपैक्ट कल शेयर मार्केट के ऊपर पड़ने वाला है। कितना कुछ राइज होगा वो भी हम चार्ट्स के ऊपर जानने की कोशिश करेंगे। कंसोलिडेटेड क्वार्टरली रेवेन्यूज देखिए पच्चीस हजार सात सौ पिचासी करोड़ हो गया है, जो कि 22% ईयर ऑन ईयर के बेसिस पर अप है। कंसोलिडेटेड एबिटा अगर आप देखेंगे 11,848 करोड़ का है। एबिटा मार्जिन 46% का है, इंप्रूव हुआ है 366 बेसिस पॉइंट अगर आप ईयर ऑन ईयर के बेसिस पर इसको देखेंगे तो। कंसोलिडेटेड एबिट देखेंगे तो 4,412 करोड़ का है और एबिट मार्जिन में भी 17.1% का यहां पर रहा है एबिट मार्जिन, जिसके अंदर इंप्रूवमेंट है 768 बेसिस पॉइंट्स का। अब और इंपॉर्टेंट बात देखिए, India revenues rupees 18,747 crore up 22% year on year, led by a strong 4G customer momentum and up trading. अब यहां इंपॉर्टेंट क्या है देखिए, जो लॉकडाउन के दौरान सबसे ज्यादा डेटा यूज हुआ, कस्टमर्स नए जुड़े, 4G का यूज सबसे ज्यादा किया गया, उसका इंपैक्ट Q1 में नहीं आया क्योंकि Q1 भी पार्शियली लॉकडाउन के ही अंदर था। अब हमें यही ये चीज समझनी थी कि वो जो इंपैक्ट आना था, जब हम कह रहे थे कि बहुत सारा डेटा यूज हुआ है लॉकडाउन के अंदर, पूरा तमाम हिंदुस्तान घर में बैठा हुआ है और डेटा का जो यूज है वो सबसे ज्यादा हुआ है, उसका इंपैक्ट Q2 के रिजल्ट्स पे आता हुआ दिखाई दिया है। अब बात करते हैं देखिए मोबाइल ARPU की, यानी कि एवरेज रेवेन्यू पर यूजर, यानी कि एक यूजर से कितना एवरेज पैसा ये हासिल करते हैं, तो वो एक सौ बासठ रुपए पहुंच गया है, जो पिछले साल इसी क्वार्टर में मात्र एक सौ अट्ठाईस रुपए था। इसे कहते हैं प्रोग्रेस, और इसी के मोमेंटम के साथ में अब इसका स्टॉक यहां से ऊपर की तरफ रफ्तार पकड़ेगा। 4G data customers at 152.7 million, up by 14.4 million for the quarter. आप देखिए 15 करोड़ से ज्यादा यहां पर 4G customers हैं इनके, जो बेसिकली 1.44 नए कस्टमर्स इस क्वार्टर के अंदर इन्होंने जोड़े हैं।
Usage metrics remain best in class, data usage per subscriber at 16 GB per month. यहां पर ये इंपॉर्टेंट है, अभी तक जितने भी हमारे पास में कॉम्पिटिटर्स हैं टेलीकॉम सेक्टर में, उन सब में सबसे बेस्ट यूसेज मैट्रिक्स निकल के आ रहा है एयरटेल का, यानी कि डिमांड ऑफ एयरटेल बढ़ रही है। ऑन एन एवरेज एक यूजर 16 जीबी पर मंथ का यहां पर यूसेज कर रहा है, डेटा कंज्यूम कर रहा है। इसके बाद देखिए इतनी अच्छी प्रोफाइल यहां दिखाई है। आज का मैं बिजनेस दिखाता हूं भारती एयरटेल लिमिटेड के ऊपर। यहां देखेंगे चार सौ चौंतीस रुपए का प्रीवियस क्लोज था और आज रिजल्ट्स आए हैं मार्केट क्लोज होने के बाद। सो कुछ भी इंपैक्ट इस डेटा के ऊपर यहां पर आपको नहीं दिखाई देगा। ये प्री क्यू टू डेटा आपके सामने है, चार सौ अड़तीस रुपए नब्बे पैसे का आज इसका हाई था, लेकिन क्लोजिंग हुई है इसकी हल्की सी गिरावट के साथ, ऑलमोस्ट फ्लैटिश ही आप इसको कह सकते हैं। अब देखिए इस स्टॉक में डेंट कितना बड़ा पड़ा है, छह सौ बारह रुपए के हाई से ये स्टॉक जो है गिरकर आज चार सौ तीस रुपए के आसपास आपको नजर आ रहा है। तीन सौ पचास रुपए का इसका लो है, 52 वीक लो जो पिछले साल नवंबर में इसने लगाया था। और सिक्योरिटी वाइज डिलीवरी पोजीशंस देखिए, एक करोड़ सत्ताईस लाख से ज्यादा शेयरों के अंदर क्वांटिटी ट्रेड है, अड़तीस लाख से ज्यादा शेयरों के अंदर यहाँ पर डिलीवरी उठाई गई है और लगभग तीस परसेंट की यहाँ पर डिलीवरी परसेंटेज आपको दिखाई दे रही है। तो देखिए जिन्होंने आज यहाँ पर डिलीवरी उठाई है कल उनकी होने वाली है बिल्कुल बल्ले बल्ले, आप ये कह सकते हैं। क्योंकि देखिए अब यहाँ पर चार्ट्स पर देखेंगे, जैसे मैंने कि आपको बताया कि रिजल्ट्स आए हैं इनके मार्केट क्लोज होने के बाद, अब यहां पर कल सीधा सीधा इसका इंपैक्ट आता हुआ दिखाई देगा कि ये स्टॉक कल के दिन दस परसेंट का अपर सर्किट भी दिखा सकता है, क्योंकि इसके अंदर जो अपर सर्किट है वो देखिए दस परसेंट का है। प्रीवियस क्लोज चार सौ चौंतीस रुपए का है ये, और इसमें अगर आप दस परसेंट जोड़ते हैं तो फोर सेवेंटी सेवन रुपीज था इसका आज का अपर प्राइस बैंड। इस हिसाब से टेन परसेंट का अपर प्राइस बैंड इसके अंदर हो सकता है। तो चार सौ तैंतीस रुपए से अगर हम टेन परसेंट जोड़ते हैं तो अप्रोक्सीमेटली फोर सेवेंटी एट रुपीज के आसपास आता है। तो फोर सेवेंटी एट रुपीज तक के लेवल मुझे ऐसा लगता है कल की तारीख में इसमें आपको देखने को मिल सकते हैं भारती एयरटेल के अंदर। यानी कि ये जो ब्लैक लाइन है 50 डेज का एक्सपोनेंशियल मूविंग एवरेज, इसको भी कल यहां पर ये तोड़ के ऊपर आ सकता है, ऐसी संभावना यहां पर जताई जा सकती है, क्योंकि सबसे ज्यादा strong Q two results Bharti Airtel ने टेलीकॉम क्षेत्र की जितनी भी कंपनीज हैं और अपने पास्ट ट्रैक रिकॉर्ड को देखते हुए सारे रिकॉर्ड्स तोड़ दिए हैं इस Q2 के अंदर। तो देखिए उसका रिस्पेक्ट यहां पर करता हुआ नजर आ सकता है मार्केट, और मुझे ऐसा लगता है कि फोर सेवेंटी सेवन रुपीज के लेवल्स हासिल करना इसके लिए कोई बड़ी बात नहीं है, क्योंकि सिर्फ एक्सपेक्टेशन के बेसिस पर ही देखिए इसने अपने इस राउंडिंग टॉप पैटर्न को यहां पर खत्म कर दिया था एंड थ्री रुपीस के आसपास इसने बाउंस बैक ऊपर की तरफ दिखा दिया था। अब जब एक्चुअल रिजल्ट्स आ चुके हैं तो डेफिनेटली यहां पर बहुत बड़ी तेजी की संभावनाएं बनती हुई नजर आ सकती हैं कल के ट्रेडिंग सेशन के अंदर। तो देखिए ये थी पूरी जानकारी एयरटेल के रिजल्ट्स के अकॉर्डिंग और उसका क्या कुछ इंपैक्ट हमें देखने को मिल सकता है आने वाले टाइम में भी। आगे के इसके फ्यूचर प्रोस्पेक्ट के लिए भी मैंने ऑलरेडी वीडियोस में बता रखा है कि बहुत अच्छा है, अगर आपके पास पेशेंस है तो अगर आप इसको होल्ड करके रख सकते हैं तो डेफिनेटली इन लेवल्स के ऊपर ये स्टॉक को आप बाय कीजिए। आने वाले एक साल में ये लेवल्स आपको इन लेवल से बहुत दूर जाता हुआ ये स्टॉक दिखाई देगा ऊपर की तरफ, और ये लेवल्स आपको मिलेंगे नहीं वापस से पिक करने के लिए। तो इस वीडियो में देखिए इतना ही एयरटेल के लिए। अगली वीडियो में मिलूंगा आपसे एक नए स्टॉक के साथ, तब तक के लिए नमस्कार, थैंक यू, जय हिंद।